हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल Masti and food में। आज हम बनाने जा रहे हैं टमाटर की एक ऐसी चटनी जो आप महिनों तक इस्तेमाल कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले मैंने लगभग एक किलो टमाटर लिया है। हमें ऐसे लाल लाल टमाटर ही लेना है और इसी के साथ में हम लेंगे छः से सात लाल सूखी मिर्च। तो यहाँ पे हम सबसे पहले टमाटर को इस तरीके से इसमें कट लगा लेंगे। इस तरीके से हम कट लगा के जब टमाटरों को बॉईल करेंगे तो इसके छिलके बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं। तो हम एक एक करके सभी टमाटर को इस तरीके से कट लगा के रख लेंगे। हमने टमाटरों में कट लगा लिया है। अब दूसरी तरफ हम गैस के ऊपर एक पतीले में पानी गर्म करने के लिए रखेंगे और गर्म पानी में हम हमारे टमाटरों को डाल देंगे। अब इसी में हम लाल सूखी मिर्च भी डाल देंगे। आप चाहें तो लाल सूखी मिर्च को पानी में भी भिगा के रख सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे गर्म पानी में डाल रही हूँ ताकि ये जल्दी से नरम हो जाए। लगभग एक चार से पाँच मिनट लग जाएगा और हमारे टमाटर सॉफ्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी मिर्ची और टमाटर दोनों भी सॉफ्ट हो चुके हैं। तो हम लाल मिर्च को निकाल लेंगे और टमाटर को भी हम निकाल के प्लेट में ले लेंगे। अब हम लाल मिर्च को एक मिक्सर ग्राइंडर के जार में डालेंगे और इसका एक पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। इसमें पानी बिल्कुल ऐड नहीं करना है, इसे हमें दरदरा ही पीस के लेना है। यहाँ पे हमारे टमाटर ठंडे हो चुके हैं। अब हम इसका छिलका निकाल लेंगे। ये देखिए कितनी आसानी से इसके छिलके निकल रहे हैं। इसी तरीके से हम सभी छिलकों को निकाल के साइड में रख लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने हमने टमाटर के छिलके निकाल लिए हैं। अब ये इसका जो ये कड़क एंड है इसे भी हम कट करके निकाल देंगे। ये हमारी चटनी में अच्छा नहीं लगेगा और वो बहुत ज़्यादा कड़क है तो इसीलिए हम उसे निकाल लेंगे। अब यहाँ पे हम टमाटरों को पहले नाइफ़ की मदद से ऐसे रफली चॉप कर लेंगे और अब हम एक मैशर की मदद से इसे इस तरीके से मैश कर लेंगे। आप चाहें तो इसे मिक्सर ग्राइंडर में दरदरा सा पीस भी सकते हैं। ध्यान रखना है यहाँ पे टमाटर हमको दरदरा ही चाहिए, मतलब इसमें थोड़े से ऐसे पल्प होने चाहिए। अब हम गैस के ऊपर एक नॉनस्टिक पैन गरम करेंगे और इसमें हमारा टमाटर जो हमने मैश किया है ये इसमें डालेंगे और इसे हम पकाएंगे। टमाटरों में पानी बहुत ज़्यादा होता है तो हमें इसमें जितना भी पानी है वो सब सुखा लेना है। लगभग पाँच से सात मिनट लग जाएगा और टमाटरों का पानी पूरी तरीके से सूख जाएगा। यहाँ पे हम इसे कंटिन्यू चलाते हुए पकाएंगे।
और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें पानी पूरी तरीके से सूख चुका है। अब हम इसे साइड में रख देंगे और दूसरी तरफ हम गैस के ऊपर एक अलग बर्तन गरम करने के लिए रखेंगे। अब हम इसमें डालेंगे लगभग दो से तीन बड़े चम्मच तेल। तेल गरम होने के साथ में हम इसमें डालेंगे लगभग एक छोटा चम्मच राई यानी कि सरसों। सरसों तड़कने के साथ ही हम इसमें डालेंगे लहसुन कटा हुआ। यहाँ पे लगभग मैं दो से तीन छोटे चम्मच लहसुन इस्तेमाल कर रही हूँ। इसी के साथ में हम डालेंगे पाँच से छः करी लीव्स। इसे मैंने हाथों की मदद से तोड़ के डाला है। और अब हम डालेंगे हमारा चिली। तो यहाँ पे चिली को हमने पेस्ट बना लिया था, इसे हम डालेंगे और इसे हम कंटिन्यू चलाते हुए दो से तीन मिनट भून लेंगे। यहाँ पे मिर्ची का कच्चापन चला जाना चाहिए और लहसुन का भी कच्चापन निकल जाना चाहिए, तब तक हम इसको भून लेंगे। यहाँ पे हमारे मसाले भून चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे हमारा टमाटर जो हमने रेडी कर लिया था और इसे हम डाल के इसे भी हम कंटिन्यू चलाएंगे। मसालों के साथ में ये अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए तब तक हम इसको ऐसे चलाते हुए भुनेंगे। यहाँ पे मसाले हमारे अच्छी तरीके से मिक्स हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए। अब हम वापस से इसे एक से दो मिनट दो मिनट चलाएंगे और यहाँ पे हम इसे अच्छी तरीके से चलाते हुए पका लेंगे। लगभग और एक तीन से चार मिनट हम इसे पकाएंगे। जब साइड से तेल छूटने लगे तब आप समझ जाइए कि हमारी चटनी पक चुकी है। यहाँ पे तीन से चार मिनट हो गया है चलाते हुए और यहाँ पे आप देख सकते हैं साइड से तेल छूटने लगा है, यानी कि हमारा tamatar ki chutney बनके तैयार हो चुकी है। तो अब हम इसमें डालेंगे लगभग दो से तीन छोटे चम्मच विनेगर। यहाँ पे सिंथेटिक विनेगर का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसे डालने से हमारी चटनी लंबे समय तक अच्छी रहेगी और इससे थोड़ा सा एक खट्टापन भी आएगा। तो यहाँ पे अब हम इसे मिक्स करेंगे और लगभग एक मिनट और इसे हम पका लेंगे और ये हमारी टमाटर की चटनी बनके तैयार हो चुकी है। इस चटनी को आप आराम से एक से दो महीने तक स्टोर कर सकते हैं और आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। ये देखिए हमारी यम्मी सी tamatar ki chutney बनके तैयार हो चुकी है। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा अच्छी दिख रही है। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। और अगर आपको मेरे चैनल की रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और नीचे दिए गए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।